लमशकाल डीवी नीउस में आपका स्थुआगत है अमेरिकी रास्ट पती जो बाइडिन ने इसराइल की यात्रा पर विचार किया जबकि उन्होंने रविवार को गाजा पत्टी पर लंबे समय तक इसराइल के गबजे के खिलाव चेताओनी दी क्योंकि वाइट हाउस ने छेत्री संकट बढ़ने की आशंका के साथ देश के लिए समर्थन को संतोलित करने की कोशिश की आंतर एक चर्चा से परिचित दो लोगों के अनुसार इसराइल की यात्रा करने के बारे में अभी तक कोई निर्ने नहीं किया गया है और राश्ट्रिय सुरक्षा परिशत के एक प्रवक्ता ने कहा है कि वाइट हाउस के पास घोशना करने के लिए कोई यात्रा नहीं है लेकिन संभावित यात्रा और गाजा में फिलिस्तीनियों और पूरे छेत्र के अरब नेताओं द्वारा व्यक्त की गई चिंताओं को स्विकार करना नवीनतम संकेत था कि अमेरिका संकट को और अधिक बढ़ने से रोकने की कोशिश कर रहा था एक रिपोर्ट में बताया कि बाइडेन ने अपने विश्वास पर जोर दिया कि इसराइल युद की नियमों के अनुसार कारे करेगा और निर्दोश नागरिकों को दवा भोजन और पानी तक पहुँच मिलेगी वहिए उन्होंने यह भी कहा कि उनका मानना है कि इसराइल को इस छेत्र को दीरग कालिक रूप से नियंतरित नहीं करना चाहिए इसके बजाए इस छेत्र को फिलस्तीनी प्राधिकरण द्वार शाशित किया जाना चाहिए बाइडेन ने कहा मुझे लगता है कि यह एक बड़ी गलती होगी देखिए मेरे विचार से गाजा में जो हुआ वह हमास है और हमास के चरम तत्व सभी फिलस्तीनी लोगों का प्रतिनिधत वो नहीं करते हैं